Good morning everyone, good morning all of my students. उम्मीद करते हैं आप लोग ठीक होंगे। आज मेरा मैसेज है experience, अनुभव। मीन्स अनुभव हमें बहुत कुछ सिखाता है। आपको तो पता ही होगा, लेकिन इसको थोड़ा सा हम एम्फेसाइज, थोड़ा सा इस पे हम बल देना चाहेंगे कि हम अनुभव हमें इतना सिखाता है जितना आप सोच नहीं सकते। एज ए यंगस्टर, युवा होने के नाते हमें समझ में नहीं आता है। होता है ना कि हमारे बड़े बुजुर्ग हमें बोलते हैं कि you know बाबू ये ना करना, ये करना, राइट, ये तुम्हारे लिए अच्छा होगा, ये तुम्हारे लिए अच्छा होगा। तो समटाइम we feel, कभी कभार हमें महसूस होता है कि ये क्या कह रहे हैं, ऐसा तो नहीं है। कभी-कभी हमारा, अ, खुद का एक सोच होता है, एक आइडियोलॉजी होता है जिसे हम सही समझते हैं, लेकिन वो सही माने में होता नहीं सही, क्योंकि हमें उस लेवल का अनुभव ही नहीं जो हम चीज़ों को डिफ्रेंशिएट कर पाएँ। तो इसके लिए आपको अपने बड़े बुज़ुर्ग का सहारा लेना पड़ेगा, because वो, वो चीज़ को देख चुके हैं जो चीज़ हम नहीं देखें, राइट। एंड आपको एक चीज़ बताएँ कि अनुभव आपको वो सब चीज़ सिखाएगी जो आपको कोई schools या colleges या universities आपको नहीं सिखाती। तो इससे ये पता चलता है कि अनुभव बहुत मायने रखता है आपके जीवन में, because we get life once in a life time. हम लोग को ज़िंदगी मिलती है एक बार अपने ज़िंदगी में, राइट। अगर ज़िंदगी को अगर कोई चीज़ में अगर आप डिवाइड करोगे तो वो हो जाता है टाइम, समय। और आप लोग तो जानते हैं कि जो, अ, समय का आदर करता है वो बहुत कुछ पाता है, और समय का जो आदर नहीं करता उसको समय एक बार सिखाता है। आप कई सारे उदाहरण ले सकते हो अपने समाज में, अपने आस पड़ोस में, कि कई सारे लोग जो जब वो स्टडी कर रहे थे तो उस समय ध्यान नहीं दे रहे थे, बहुत चीज़ों को लाइटली ले रहे थे, तो आज वो बहुत परेशान हैं। और वो बच्चे जो स्टडी पे अध्ययन कर रहे थे और थोड़ा सीरियसली चीज़ों को ले रहे थे, वो आज कामयाब है। मेरा ये कहने का मतलब नहीं, कहीं बहुत सारे लोग इसको अलग कॉन्टेक्स्ट में ले सकते हैं कि अरे you know, अ, पैसा कमाने से ले सकते हैं कि तो अंगूठा छाप भी पैसा कमाता है। डेफिनेटली आई डू अग्री, मैं भी इस बात को मानता हूँ कि एक, एक जो नहीं पढ़े लिखे लोग हैं वो भी बहुत पैसा कमाते हैं। कभी भी you know, शिक्षा को, एजुकेशन को पैसे से कंपेयर ना करें। You know God सबको देता है जो मेहनत करता है, लेकिन अगर आप पढ़ते हो, अच्छे से चीज़ों को अंडरस्टैंड करते हो, तो आपका एक अलग लाइफ स्टाइल होता है, एक आपका वे ऑफ थिंकिंग होता है, वो आपको डिफ्रेंशिएट करता है औरों से। सो ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। इसको समझें। कभी, अ, शिक्षा को पैसों से कंपेयर ना करें। बहुत सारे लोग हैं जो शिक्षा लेने के बाद अच्छे पैसे भी बना रहे हैं, अपने जीवन को अच्छे से you know show भी कर रहे हैं पूरी दुनिया को।
तो हम किसी को अंडर एस्टिमेट नहीं कर रहे हैं, right? Everybody is equal, but education आपको रोशनी देता है, एक लाइट देता है। So having said this all, ये सब चीज़ कहने के बाद मैं फिर उसी टॉपिक पे आऊँगा जो था अनुभव, राइट? अगर आप अपने समय को सही से अभी प्रयोग करोगे तो आपको जो अनुभव सिखाएगा शायद उससे उतना दर्द नहीं होगा। लेकिन अगर आप अपने समय को अभी से अभी से सही से इस्तेमाल नहीं करोगे तो बाद में आपको जब समय आपको सिखाएगा कोई चीज़ सीखने के लिए, तब उस वक्त बहुत दर्द होगा। ये पॉइंट आप याद रखिएगा, राइट? ये पॉइंट याद रखिएगा। एक डिप्रेशन नाम की एक चीज़ होती है, डिप्रेशन जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं, जो इंसान शोक में चले जाता है एक सर्टेन लेवल के बाद। हर एक इंसान के अपने एक ख्वाब होते हैं, अपनी एक मंजिलें होती है, अपनी एक डेस्टिनेशन होती है। एज ए यंगस्टर जब आप नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व में होते हो, बहुत एक्साइटेड होते हो कि हमें ये करना है, I want to become this, I want to become that, मुझे डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, आईएएस बनना है एंड सो ऑन। लेकिन आगे चल के अगर जब कुछ नहीं होता है तो बच्चे डिप्रेशन में जाते हैं, जो कि बहुत बुरी चीज़ है। अरे जो भी आपने सोचा, अगर आपने एफर्ट डाला, अगर वो नहीं हुआ तो डेफिनेटली कुछ ऑल्टरनेट ऑप्शन आपके पास आ जाता है, ऐसा ऑप्शन जो आपको खुश रखता है। At the end of the day अगर आप सोचोगे तो खुश रहना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। विथ ऑल बेसिक नेसेसिटीज़ जो है वो आपका पूरा अगर हो रहा है और अगर आप खुश हो तो I think that is one of very great gift of God. Okay, so अपने समय को अच्छा यूज़ करें। ऑन दिस नोट मैं यहीं पे अपनी बातों को एंड करूंगा। Okay, bye.